ये जो घर बना है ये घर जहां पर बना ये ग्राउंट था पहला कभी आग लगता है तो भागने के तेक लिए कोई जगा नहीं बचेगा दस भाई दस का जगा दिया था तो उनों ने और चार फूट भार निकाल लिया है अब भी हम लोंने कुछ ने बलाए कि किसी गरी को प्रॉब्रम ना हो नमस्कार महराश्टर बंदू न्यूज में मैं अफजल मंसूरी आपका स्वागत करता हूं और हम आये हैं भी यहां पर कफप्रेड दोभीगाड रजक सोसाइटी में यहां पर कुछ रहवासियों की समस्या हैं और जो हम जानेगे भी इसमें और हमारे साथ है AIMM के मुहमद अलीम शेक जो कुलाबा तालुका से प्रेसिडेंड रहे जो हमारे साथ अभी है कुछ मसलों के बारे में डिसकस करेगा हमारे साथ में जी अलीम साथ मेरा नम मुहमद अलीम शेक है मैं MIM से औल इंडिया मजलिस इतादुल मुस्लिमिन से प्रेसिडेंड कुलाबा तालुका का और मेरा यही मसला है जो रहवासी यहां के है जो कई सालों से आना जाना सब कुछ सही था यहां पर ग्राउंड भी था सब कुछ था मगर जैसे दिन बढ़ते चले गए वैसे सब कंजेक्शन होते चला गया है यह जो घर बना है यह घर जहां पर बना यह ग्राउंड था पहला वहां पर एक मशीन रखी रहती थी सिर्फ कपड़े सुकानी के लिए मशीन यूज होता था बस इस वो बंदे ने सामने ले किसी बोले भाले इंसन को फशा के चला गया और उसको जमीन बेज दिया और साथ-साथ यह रास्ता भी 후 बेजने के चक्कर में है और यह रास्ता बंध हो जाएगा तो हम लोग आने आने के लिए कोई रास्ता ही अगर फुदाना खास्ता कभी आग लगता है तो भागने के लिए कोई जगा नहीं बचेगा यह में बीमसी को देखना चीए फायर बिगेट को देखना चीए और जो यहां की पुलीस है इनको देखना चीए अगर कल को कुछ भी बड़ा दुरगटना होता है तो इन तीनों की जिम्मेदारी होगी बीम कीजिए बस उनका मुद्दा यही है अलीम साब इस मुद्दे पर आप लोगों ने क्या एक्शन लिया और आप कहां-कहां इसकी कंप्लेंट की आपने मैंने सेप्टमबर 15 सेप्टमबर को उपर यह लेटर डाला था मैंने बीमसी में एवाड में और कलेक्टर ओफिस में प अभी तक इसको पर कोई कारवय नहीं हुआ हमें इसको पर दुबारा कारवय करना चाहता हूं इस लेटर के उपर और मेरे को यह रहिवासी मेरे साथ है हमें इनके साथ हूँ में को इनसाफ चाहिए और रहिवासी को इनसाफ चाहिए बस मेरा यह कि हमारे साथ है हरीश कनो वह वह बताएंगे इस समस्या के बारे में कि हम लोग ने पहले भी 2 दिन से लगातर बात कर रहें ये घर बनने से पहला भी हम लोग ने बोला था कि याप है घर देखके बनाई यह जगा सक्व है आपके लिए आपने जितना जगा में अबनां है तो आम लोग थो अपने काम पे रहते हैं उन्होंने जहां की दस दस जागा दिया था तो उन्होंने और चार फूट भार निकाला लिया है तब ही भी हम लोगने कुछ ने बोला कि किसी गरीब को प्रॉब्लम ना हो वह कैसा कमा के ला हम भी जानते हैं सब बुला जाने दो तो आप सीडी का मसला यह है कि अभी कल को आग लगता है जब की जब मेरा डैडी ओफ हो गए थे 2019 में तब मेरे डैडी का महियत लेके जाने के टाइम बॉडी त्यड़ा करके लेके जाना पड़ा था तो आज यह सीडी आ जाएगा तो कल किसी कोई को कुछ हुआ तो कैसे लेके भागेंगे हम लोग कैसे लेके जाएंगे किदर कलको आंग लगा कैसे उठाके लेके बागे बच्चे लोग कैसे कैसे भागेंगे किसको कहा कार कैसे देखेंगे हम लोग तो हम लोग ने उनको समझाया सब लोगने साइन किया एक बाई- कि अपर केस किए उनर को भी बुलाया तकल उनर ने बोला मैंने से कुछ नहीं बोला है भारसी नहीं निकालना है सीड़ी अंदर से ही निकलेगा उनके उनर से भी हमारा बात हो चुका है जो कि उन्हें ने बोल दिया मैं भी इनके पर कम्प्लेंट करूंगा यह लोग मुझे से बात कर लेते वहना किसी घरीब का घर तूटना अच्छी बात नहीं है तो हमने बहुत जाने दीजेए पहले देख लेते बात करके मसला सॉल्फ कर लेते तो सोसाइटी में सोसाइटी अले लोग ने भी आके समझा के गया कि सीड़ी आप अंदर से निकाली है फिर भी लो से बात करें भाई जबताव सर से बात करूंगा इस मुद्दिय के लिए देखूंगा कि क्या बात होता है क्या है अनका एक्शन लेते और वज़रूरी है और यहां बहुत बुच्छ लोग है जो यहां से 15-15 साल पुराने है जो कि हमारी अंटी है अंटी बात करेगी इनका आप हमारे साथ में हैं इस मसले पर आप क्या कहना चाहोगी यह कहना चाहूंगी कि देखो ऐसे मतलब यह है कि कल के दिन कुछ अंगार लगती है कोई बड़ा हास्था होता है तो इंसान कहां से भागेगा बराबर यह एक ही रस्ता रहे गया अगर उन लोगों ने घर लिया त उससे हमको कोई प्राबलम ने कोई तकलीब ने वो लोग ने रहना अच्छा पर मेरा कहना यह है कि यहां से सीडी नहीं निकालना चाहिए सीडी निकालेंगे तो रस्ता कितना बड़ा रहे जाएगा कैसा आएंगे जाएंगे दूसरे हमारे दूबी लोग है उनकी गठिया अगर गाडिया नहीं निकलेंगी तो खाएंगे क्या बराबार बस मेरा यही कहना है कि उनके घर में वो लोग कुछ भी करें और मेरा उनसे कोई तकलीम ने तो आप लोग मही लाएं जो इतनी सारी यहां पर सोसाइटी के अंदर है आप लोगों ने कंप्लेंड या क्या कार जानी रहवासी है वो इस मसले पे हमारे साथ में बात करेंगी ताई कितने टाइम से आप यहां पर हो और इस दोरान में जो यह एक इलिगल स्ट्रक्चर खड़ा हुआ आप लोगों के सामने यह चीज़ हुए आप लोगों ने क्या कोशिश करी इसके बारे में और क्या पर बाड एती रात रीरी चीज़ाया यह लगते एक अन्दर चे कुड़ा आग लागती जो पड़पटि मनी शें मरदी अगर जो एक और शेंग अपर ने ताय आप यहां पर पूरानी रहवासी है तो उससे पहले जब आप यहां पर रहती थी तो उससे पहले यह जगा पे जब ये लोग ने यहां पर बनाना शुरू किया तब आप लोगों ने इस पर वो टेम पर कारवाई क्यों नहीं करने की कोशिश करें क्या कर सकते हैं तो हम क्या कर सकते हैं अब देखें आप मेरे सामने तो इतना कुछ बता रही है आपने क्या कोशिश करी कारवाई के लिए अलीम शेक को सब कुछ कारवाई के बारे में बता दिया था कि यहां यह सब स्रेक्शन चल रहा है तो उन्होंने हमें बोला कि ठीक है हमारे साथ सब जुड़े रहो हम सब कर का रहा है तो जगा तो और ही शोटी हो जागी अगर यहां तक ही दीवार in-saham खड़ा करता है एक्शव यह है जगा ये सरोड रोड पे तो कोई किसी का घर नहीं बना सकता है यह अमारा आने जाने का रस्ता है रस्ता तो नहीं बेचा है उसने उसने बेचा है अपना जग वह था और कल 2-3 दीन पहले ये पत्र ही पत्रा था यह पत्र हम लोग ने कार दिया तो लोग को मालूं पड़ हम भी दो-तीन दीन से काम पर नहीं जा रहें कि यहां पर सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करने में पर जब चोड़ाइन और उनको सब्सक्राइब हुआ कि डाली जिसकी जमीन है उनने दिवार उठा लिया तो पब्लिक कहां से निकलेगी कहाँ से जाएगी अच्छा आपपा यहां की जो लोकल कॉर्परेटर हैं जिन्का नाम है क्या है लोकल कॉर्परेटर है आप लोग को मिलकर के उनके पास गई थी शिकायद लेकर अभी तक हम ऐसे नहीं हैं हम लोग अपस में प्यार में सुलत जाए तो अच्छी बात है ना पिर आगे तक हम लोग नहीं आगे बढ़ाना चाहरा है किसी का घर तूटे या किसी का कुछ नुकसान हो एक तो बिना कागज बिना पुरूप के घर लिया है जमी लिये उसने फिर इतना चार फिट आगे बढ़ा के बना है फिर दो फिट की सीड़ी लगेगी फिर इन बंद बोल रहे हैं चीड़ी यहां लगेगी तो फिर हम दिवार खड़ा करेंगे जब दिवार सीड़ी हो जाएगी तो फिर पब्लिक निकलेगी कहां से दोवी गार्ड के रजक सोसाइटी में हम अभी यहां के कुछ रहवासियों के शिकायते हैं और इनकी जो कंप्लेंट्स थी जो एक इलीगल कंस्ट्रक्शन के बारे में बता रहे थे काफी दिक्कत है इस इलीगल कंस्ट्रक्शन की वज़े से उन्होंने अपनी शिकायत करिये मैं कोशिश करूँगा कि पचाशाशन तक और बीमसी और कार्पेटर तक का इनकी बात पहुँचा है और यहां पे होने वाली जो तकलीफ है रहवासियों की वह दूर हो यहां इसी के साथ मैं यहां वीडियो खतम करना चाहूंगा हमारे महराश्चा बंदू न्यूस चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए और आवाज नहीं सवाल उठाए प्रॉब बंदू यहां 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 नहीं सब्सक्राइब और आप लिए और आवाज जब यहां यहां जया जो का बंदूंगा है पुर्शब झाल प्रॉब प्रॉब नहीं से जएंगा है वीडियों तो ।ो